Good evening guys, I hope आप सबके पेपर काफ़ी अच्छे जा रहे हैं। दो पेपर हो चुके हैं, दो पेपर बचे हैं, हाफ बैटल डन। कोविड के बाद से ही हम आपके साथ बने हुए हैं, तो एग्जाम के एंड मोमेंट पे हम आपको कैसे छोड़ सकते हैं। इनफैक्ट एग्जामिनेशन हॉल में भी हम लोग आपके साथ ही रहेंगे। आपको जब कभी भी आप पेपर लिखते टाइम कहीं कंफ्यूज होते हो, कॉन्फिडेंस कम होता है, तो आँख बंद करनी है और हमें याद करना है जो हमने क्लास में पढ़ाया है वो वर्ड्स आपके माइंड में आ जाएंगे। तो सर आज एग्जाम के एक दिन पहले आप क्यों आए हो? तो जैसे कि आप सब जानते हो, हमारा accounts का पेपर पहले शेड्यूल था आठ तारीख को, और अब जो रिवाइज शेड्यूल आया है मतलब थर्टीन को, यानी कि कल हमारा accounts का पेपर होने वाला है। तो इसमें सर बेसिकली हमने accounts की पढ़ाई तो चार तारीख से ही स्टार्ट कर दी थी। तो पहली कैटेगरी के स्टूडेंट्स कुछ ऐसे होंगे जिन्होंने पढ़ाई स्टार्ट कर दी थी, सात तारीख तक उन्होंने दिल लगा के पढ़ा और इवनिंग में उन्हें पता चला कि सर एग्जाम्स पोस्टपोन हुई है, तो कोई बात नहीं, हमारी तो पढ़ाई हो रखी है, थोड़ा जो जिस तरह से हम पढ़ रहे थे उसी तरह से पढ़ाई कंटिन्यू करनी है, जितना हमारा रह गया था उतना ही हमें अभी आगे पढ़ना है। तो पहली कैटेगरी के स्टूडेंट्स वो है जो पहले से पढ़ते आ रहे हैं और जिन्हें कुछ कंफ्यूजन नहीं है और जिन्होंने इस नोटिफिकेशन को पॉजिटिवली लिया है, वो उनके हिसाब से पढ़ते जाइए। सेकेंड कैटेगरी ऑफ स्टूडेंट जिनके लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, कुछ ऐसे स्टूडेंट्स हैं, काफ़ी स्टूडेंट्स के मुझे मैसेज आ रहे हैं, एकदम निराश हो चुके हैं वो कि सर हमारा जो शेड्यूल था या हमने जो सोच रखा था उसके अकॉर्डिंगली तो सर हमारा सब अब बिखर गया है, कैसे पढ़ना है, accounts के पेपर से कैसे डील करना है। तो आपका ज़्यादा समय न लेते हुए मैं उन स्टूडेंट्स के लिए एक शेड्यूल बता देता हूँ कि उन स्टूडेंट्स ने कितना कितना टाइम कौन से कौन से टॉपिक को अलोकेट करना है, जिससे वो कम समय में, एकदम कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा सिलेबस वो कवर कर ले। ठीक है, मैं फिर से डिस्क्लेमर दे दे रहा हूँ, ऐसे स्टूडेंट्स जिनका माइंडसेट क्लियर है कि जिन्हें पता है कि उन्हें क्या पढ़ना है, एग्जाम तक की उन्होंने शेड्यूल बना रखा है कि इतना हमने पढ़ लिया था और आखिरी के एक दिन हमारा इतना छूट गया था तो उतना पढ़ना है। लेकिन ऐसे स्टूडेंट्स जिन्हें कुछ अभी क्लैरिटी नहीं आ रही है कि इतने कम समय में कैसे पढ़ा जाए, तो ये वीडियो उनके लिए। तो आज आप मैथ्स का पेपर सब दे के आ रहे हो, तो आज बारह तारीख को मतलब डे वन आपको इतना सब पढ़ लेना है। बेसिकली स्टूडेंट्स गलती क्या करते हैं कि पहले सोचते हैं कि सर हम पहले बड़े बड़े टॉपिक्स कंप्लीट कर लेते हैं, पहले पार्टनरशिप कर लेंगे, फाइनल accounts कर लेंगे, कंपनी कर लेंगे। इसमें होता क्या है कि ये टॉपिक्स काफ़ी वाइड है, काफ़ी वास्ट है, इसमें बहुत सारे कंसेप्ट्स है और ये एक टॉपिक लेने, जैसे कि अगर आप पार्टनरशिप उठा लो तो पार्टनरशिप की भावनाओं में बह जाओ तो आप पाँच घंटा छः घंटा तो हमें पार्टनरशिप में ही लग जाता है, तो काफ़ी डिप्रेसिंग सिचुएशन हो जाती है। तो ऐसे केस में हम क्या करेंगे, जो बड़े टॉपिक्स है ना उनको लास्ट के लिए रखेंगे। ठीक है, जो बड़े टॉपिक्स है उनको लास्ट के लिए रखेंगे। देखो ऑलरेडी हमने इतना सारा समय मिला, हमने पढ़ाई तो कर ली है, ये बात है सिर्फ वन डे बिफोर एग्जाम के रिवीजन की, है ना।
तो पहले तो हमने सब कुछ पढ़ रखा है, तो क्यों ना सर हम छोटे-छोटे टॉपिक से स्टार्ट करें और धीरे-धीरे हमारे मार्क्स, जितने पासिंग मार्क्स की ज़रूरत है वो धीरे-धीरे ग्रैब करते करते चल जाए। क्योंकि अगर पार्टनरशिप या कंपनी ले लिया तो भावनाओं में बह जाएंगे और तीन घंटा चार घंटा एक एक टॉपिक को लग जाएगा और बचा हुआ टॉपिक छूट जाएगा। ठीक है, तो हमने डिजाइन कुछ इस तरह से किया है। सबसे पहले आप एवरेज ड्यू डेट ले लेना है, ठीक है, इसके कुछ पांच मार्क्स का आता है। सेकंड है अकाउंट करंट, ये भी पांच मार्क्स के लिए आता है, तो पच्चीस पच्चीस मिनट इसको लगेगा। हमने एक अप्रॉक्सीमेटली एस्टिमेटेड मार्क्स भी पता ही है कितने आए, चार का भी आ सकता है, छः का भी आ सकता है, और एस्टिमेटेड टाइम भी पता है, किसी का पंद्रह मिनट में भी हो सकता है, किसी का चालीस मिनट में भी हो सकता है। ठीक है, तो पहले ये छोटे छोटे टॉपिक्स कर लेना, average due date, account current. अच्छा, एक बात ध्यान देना है, जैसे कि, अ, एवरेज ड्यू डेट ले लो या अकाउंट करंट ले लो, इसमें कुछ भी नया नहीं है, सारे के सारे क्वेश्चन एक ही थीम पे चलते हैं, सारी बातें एक ही कंसेप्ट पे घूमती है, बस एक, ए, एक वो रेड हेरिंग, अपना रेड इंक वाला आता है और तो कुछ भी नहीं है। तो मोनोटोनस टॉपिक्स है ये, एक एक कंसेप्ट आप रिवाइज कर लोगे ना तो धीरे पांच मार्क, पांच मार्क, आठ मार्क, दस मार्क कब आपके पॉकेट में आ जाएगी आपको पता ही नहीं चलेगा। नेक्स्ट डिप्रिसिएशन एंड इन्वेंट्री, ये तो थोड़े बड़े टॉपिक्स है लेकिन लॉजिकल टॉपिक्स है, करने में मजा आएगा, तो आठ आठ नंबर ये भी आपके पॉकेट में आ जाएंगे। फिर बाद में दो थोड़े टेक्निकल टॉपिक्स कर लेना है आपको। उसके बाद sale of goods on approval और return basis consignment, seventh and eight, ये दोनों भी टॉपिक इंटरलिंक्ड है, तो ये दोनों एक साथ अगर आप कर लेते हो तो काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा। मैं वीडियो की पेस फास्ट रख रहा हूँ क्योंकि आपके पास पहले ही पढ़ने के लिए बहुत कम है, कम समय है, इसलिए मैं बोल भी फास्ट रहा हूँ और हाँ, दस मिनट से कम ड्यूरेशन का ये वीडियो बनाना चाहता हूँ। ओके, नेक्स्ट है कैपिटल एंड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पे ट्रू एंड फॉल्स आता ही आता है, तो इसको थर्टी मिनट्स देना है और इसमें टू टू फोर मार्क्स का क्वेश्चन आ सकता है, दो दो मार्क के दो ट्रू एंड फॉल्स भी आ सकते हैं। नेक्स्ट लेना है आपको बिल्स ऑफ एक्सचेंज, तो ऐसे में कुछ अप्रोक्सीमेटली सिक्स आवर्स में आपका सिक्सटी टू सिक्सटी फाइव मार्क्स का सिलेबस कवर हो जाएगा। यस, आज का जो दिन है बारह तारीख डे वन को ही आपका मोर देन फिफ्टी परसेंट या sixty to sixty five percent syllabus cover हो जाएगा। और जब आप इंडेक्स देखते हो तो आपको लगता है यार मेरे तो दस टॉपिक्स कंप्लीट हो गए, बचा क्या है सर? बचा सिर्फ partnership, company, final and NPO. ये भी बड़े टॉपिक्स है, लेकिन एक साइकोलॉजी होती है यार मैंने दस टॉपिक्स तो कंप्लीट कर लिया है, सिर्फ दो टॉपिक्स बचे। तो ये मेंटल साइकोलॉजी ही आपको पढ़ाई करने में और एग्जाम को क्रैक करने में काफ़ी मदद करती है। तो डे वन ये हमारा कंप्लीट हुआ। सेकेंड डे हम क्या कर सकते हैं, we can start with partnership accounts. ठीक है, डे वन में मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि आप रात को देर रात बारह या एक बजे तक तो पढ़ाई करोगे ही करोगे। डे टू की शुरुआत भी आप सुबह पाँच या छः बजे करोगे। पहले आपको करना है पार्टनरशिप अकाउंट्स, इंपॉर्टेंट है, इसमें कंसेप्ट ज़्यादा है इसलिए मैंने इसे टू आवर्स का टाइम दिया है। ठीक है, उसके बाद में कंपनी अकाउंट्स, ये सिंपल है फिर भी इसे डेढ़ घंटे का टाइम दिया है। फाइनल Accounts NPO seventy five minute, seventy five minutes, ऐसे अप्रोक्सीमेटली सिक्स आवर्स में आपके अगले सिक्सटी मार्क्स भी एकदम, आ, एकदम अच्छी तरीके से कंप्लीट हो सकते हैं। स्मार्ट वे में आपको स्टडी करना है। तो सर 60 ऊपर 60 नीचे 120, यस आपका पेपर आता है 120 मार्क्स का, आपको ऑप्ट सिर्फ 100 मार्क्स का करना होता है, 20 मार्क्स आपके ऑप्शंस में निकल जाते हैं। तो डे 1 एंड डे 2 का complete flow chart, complete study strategy map हमने दे दिया है। अगर आपको समझ नहीं आ रहा है कि कहां से स्टार्ट करें कहां से खत्म करें, the difficult journey of thousand mile starts with a single step, पहले स्टेप से। तो बच्चे यहीं स्टक हो चुके हैं कि सर स्टार्ट कहाँ से करूँ। तो ये एक हमने रोड मैप आपको दे दिया है, आप ये रोड मैप फॉलो करिए, ज़रूर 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 आप सक्सेसफुल हो बनोगे ही। मतलब कल के पेपर में आपको कोई रोक नहीं सकता है। पिछले छः महीने से हम लगातार बने हुए हैं। आपको एंड मोमेंट में, एंड मोमेंट पे पढ़ाई बंद नहीं करनी है, पढ़ना है पढ़ना है पढ़ना है, फोकस पूरा पढ़ाई पे रखना है। इनकेस पढ़ते टाइम आपको कोई भी डाउट आते हैं तो आपके पास हमारा व्हाट्सएप नंबर है ही, आप इस नंबर पे हमें कभी भी व्हाट्सएप करिए। I will be available till the last minute of your exam. मतलब जब आप एग्जाम लिखने जा रहे हो दो बजे तक मैं आपके साथ बना रहूंगा। आपके जो भी डाउट्स है आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो। Here I am CA Raunak Agrawal signing off. Take care, love you all, bye bye.